ब्रेकिंग न्यूज, कहते हैं ना, जहां प्रेम होता है वहां पर छुटकू बड़कू मुटकी पतरी ऊंच नीच छोटाई बड़ाई पैसा रुपया यह सब कुछ नहीं देखा जाता है। आठ फुट के हाइकल शरीर seema जी के सामने सचिन एकदम लड़कन जैसा दिखते हैं, लेकिन फिर भी ये दोनों एक दूसरे के प्रेम में एक दूसरे के मेहरिया मंसूरुआ बने बैठे हैं।
ए तुम बेइज्जती ना करो, मारी लड़के जैसा दिखता हूँ, इसका मेंसेरू हूँ मैं। देखी भाई बहनी अपना पंचे या comedy अपना पचन के मनोरंजन के लाने बनाई गई, ता ये तो थोड़ा झांकी है, बाकी पूरा वीडियो देखी बहुत मजा आई अपना पंचन का।
और अगर पसंद आवे हमारा Interview इन लोगन के साथ तो अपना पचे हमारे चैनल का लाइक सब्सक्राइब जरूर करी और हाँ अपने फ्रेंडन के बीच में शेयर करना ना भूली। नमस्कार सभी का हमारे चैनल में आज हमारे साथ जुड़ गए हैं भारत का नाम रोशन करने वाले सबसे बड़े मेहरियाबाज और पाकिस्तान के दामाद सचिन लंपत, और उनके साथ वहाँ जुड़ी हैं ये पाकिस्तान से भागी हुई मेहरिया एक की और यहाँ बन के दूसरे की मेहरिया रह रही seema.
ए मुनीम भाई
का आए रे देखें दे।
या कहते कि मस्त मेहरिया भगा के ले आवा, एकदम कंचन कस धरी लागी।
हाँ तो कंचन का धरी है तो मैं क्या कर रहा हूँ, देखें दे थोका।
अच्छा सारे बुढ़वा तुम्हार दोनों की नीयत खराबी, ये बुढ़ाई उदार जमानी चढ़ी संभाली तो नहीं रहा है।
सचिन जी सबसे पहले सवाल तुम्हारे से, तुम यह बताबा कि तुम्हारी इनसे प्रेम कैसा के भा?
देखा वैसा तो ये बातें सब हमारे आपस के आई, लेकिन तू पूछते है तो हम तुम्हें बताई थे। हम तुमका बता दे कि जो मोबाइल में फ्री फायर आवत है ना, वो आखिर हम बहुत बड़ा खिलैया आए हैं। अय्या ठहरी पाकिस्तान के बड़की खिलैया फ्री फायर के। हम एक दिन ख्यालत न रहे हों, अय्या रही ऑनलाइन तो यह ख्यालत रहा है। हम आखिर बहुत बड़ा खिलैया आए हैं, अच्छे अच्छे का पानी मंगा देते हैं। अय्या हमार ख्यालत देख के अब पिघल गए हमारे ऊपर। सही बोल रहे हैं, ज़्यादा मुहूर्त पर नहीं आए हैं। नहीं नहीं सही बोल रहे हैं, चलते रहा। तो हम ही ऑनलाइन जब ख्यालत देखिस तो यह बाबा ये हमारे ऊपर हम खाया मैसेज करिस, अब मैं आखा मैसेज करे हूँ, अय्या हमसे नंबर मांगिस हम दे दिया हूँ। यहीं से बढ़ गए बात आगे, सब गेम किनारे हो गया, धरा रह गया, हम दोनों की चैटिंग शुरू हो गए। हम चैटिंग में अभी रह रहे हो, फिर वीडियो कॉल में दोनों अभी रह रहे हो, गेम वोम के भाई ऐसी के तैसी। ये हमको देख के लट्टू हो गई और हम उसको देख के लट्टू हो गए, और इसी तरह से हमारा प्रेम हो गया।
अच्छा सचिन, हमको यह तो समझ में आया कि तुम इन पे लट्टू हो गए, लेकिन ये तुम पे कैसे लट्टू हो गई वो हमका समझ में ना आया। कहाँ ठहरे तुम, कहाँ वो, कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली जैसी कहानी है। चलिए कोई नहीं।
अब हम ये नहीं जानते हैं, तुम्हारे सामने बैठी हैं, तुम उन्हीं से पूछ लिया।
अच्छा seema जी, अपना ये बताइए कि आप अपने ग्वारनाथ मेंसरूबा को क्यों छोड़ा?
पटरी नहीं खाती थी।
ब्रेकिंग न्यूज, भारत के सभी मेंसरूबों से हमारा अनुरोध है कि वो अपनी औरतीबा से पटरी बना के रखें, नहीं तो अगला नंबर उनका भी हो सकता है। सचिन जी आप ये बताइए कि आपको कब पता चला कि seema जी के चार ठगा दिलबो हैं?
ये छोटे छोटे गदलवों के दर्शन हमको वीडियो कॉल में हुए थे। फिर मैंने पूछा तो इन्होंने हमको बताया कि हमारे चार गदलवा हैं, मैं इन चार गदलवों की महतारी हूँ। थोड़ा सा मन बिचका उस टाइम पर, पर कोई नहीं, जहाँ प्रेम होता है ना वहाँ गदलबा मायने नहीं रखते।
ए न्यूज वाले थोका हम उपचन से हमारा राय पूछ ले, माँ हुआ मेहरिया के मुँह में तू आए खड़े है। ए ज्यादा लपा लपा ना करो, शांत चुप खड़ रहो। संघा राइन परी तो अखा सारे गारी दिए ना, नहीं मरियो तेही ते बिखरिन जाइए, बुढ़ापा में हड्डियों न जुड़ी लय रहे बिस्तर लय फिर। अच्छा सचिन जी, आप बताइए कि जब आप seema से बात करते थे तो आपको कैसा लगता था?
एकदम स्वर्ग जैसा मजा आता था और लगता था स्वर्ग से अप्सरा उतर रही है।
seema जी, तुम एक बात बताओ, तुमको सचिन में ऐसा कौन चीज दिखा कि साला तुमको प्रेम हो गया? साले की शक्ल ऐसी है कि कोई दो थप्पड़ मार दे तो दो महीने तक इसको होश ना आए। लप्पू लप्पू सा सचिन है, बोला तो खा आवे ना, और तू का प्रेम इसका कैसा होएगा बा?
अरे ज्यादा चौड़ा ना, नहीं तो ये माई को एक सब है ना यहीं ते फेंक फांक दे। हाँ
माफ कीजिएगा इस सवाल के खातिर, लेकिन जनता तो जानना चाहती है तो हमको पूछना तो पड़ेगा। सचिन यह बताओ कि तो यह पाकिस्तान के छलाहुर बुलाने का का जरूरत भई था, और वहू में चार चार ठो दलवन के साथ।
मैं इनको बोला था कि पाकिस्तान के जो गदेलवा है उनको वहीं छोड़ाओ, तुम बस चली आओ हमारे पास, गदेलवा उदेलवा यहाँ फिर से हो जाएंगे। ये जब आ रहे थे तो इनके जो गदेलवा है ना वो बहुत ही रो रहे थे, हमने सुना था वीडियो कॉल पे, देखा भी था। तो फिर मैंने बोला कोई नहीं, तुम गदेलवों को लेके आ जाओ, जो होगा देख लेंगे।
सामूणे में आके खड़ा हो गया ना, एक महीने से नहीं नहाए, सारे गंधाते कितना है मुआ जाना है, जत्ता सफाईदार खुशबूदार है। गुहार न मार ज्यादा, थोड़ा तरीके से बात कर। एरे पत्रकार के घोड़ा चले आए हैं, उठा के टगरे में पटक दिया हो तो सगली तो पत्रकारी है राइन जई। हाँ टोपा लगाए जो मटकते लागे मेहरिया के सामने। साहब चुप्पे रहे, नहीं जो मोही गुस्सा आ गए हम फक फकाए पाया तो सारे एक महीना तक फेनकुर छोड़िए। हम बापों के अपने सग नहीं आए हैं जो हमें गुस्सा आई गए। अच्छा तो हम कहाँ पर थे? अच्छा तो सचिन जी एक और गाना सुना दे अपना seema के लाने।
होठों पे लाली, आंखों में कजरा, माल बड़ा गुलगुल्ला, देखो चढ़े जवानी रसगुल्ला, देखो चढ़े जवानी रसगुल्ला।
वाह सचिन, का गाना सुनाए हो तुम, माल बड़ा गुलगुल्ला, अरे चढ़े जवानी रसगुल्ला, वाह वाह। अब seema जी एक थे तुम सुना दिया सचिन खितिर।
देखन में छोटा देखो करिया करिया डढ़िया बा, सखी रे में सेरुआ भारत वाला बढ़िया बा।
बहुत है बढ़िया, का बात है। देखे में छोट का करिया करिया डढ़िया बा, और फिर भी सखी भारत वाला में से रूबा बढ़िया बा। सूत्रों के हवाले से पता चला कि seema जी आप पाकिस्तान में मुजरा करती थी।
कहूँ आरे सार कहा था मुजरा करत रही है, हमारे समूह यहाँ पे सारे के पटक पटक के कचूमर बना दिया बे।
अरे सचिन तुम तो जोश में आके खड़े हो गए भाई, बैठ जाओ। seema जी जवाब दिया है इनका।
कभी कभी नाचने का मन करता था तो किमारा बंद करके नाच लेती थी और मुजरा उजरा नहीं करती थी।
seema जी, सचिन से पहले पाकिस्तान में आपके कितने मेंशन हुआ थी?
देखो जान, ये सब तुम्हारे सामने क्या पूछ रहे हैं? एरे सारे हिसाब से सवाल पूछे, नहीं तब हमें भुक भुकी ना चढ़ा थी, नहीं तो ये कैमरे सैमरे सब पटक के तो लाते लात मरी। हाँ देख तोरे सवाल के चक्कर में मोरी मेहरिया पाकिस्तान से लाया हूँ उदास हो गई। अब ऐसा है कि अपन डेरा डकूला उठा अखी के यहाँ से। अब हमारे मेहरिया को आ रही है नींद और हम जा रहे हैं अपनी मेहरिया को सुलाने।
सचिन जी, लास्ट सवाल, बस इसका जवाब दे दीजिए कि seema जी जो पाकिस्तान से छलाहुर के चार गदेलवा लेके आई हैं, उनका पालन पोषण कौन करेगा?
अबे साले तेरा बाप। अरे जब मैं लेके आया हूँ, मेरी मेहरिया लेके आई है, तो भरण पोषण भी मैं ही करूंगा ना कि तेरा बाप करेगा? अच्छा अपना पंचन का हमारा comedy पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करी।
और हाँ, अपने दोस्त यारन से शेयर करना ना भूली। तब तक के राम राम।